नमस्कार मैं हूँ आपके साथ हर्षता आप देख रहे हैं फास्ट समाचार शिफपुरी जुले की कोरोना संक्रमन के पहले मरीज दीपक शर्मा अपने मनोबल की दम पर कोरोना संक्रमन से तो जंग जीत गए पर अपने पढ़ोसियों और नस्जीकियों के दुरवयवहार बुरे बरताव के सामने उनका मनोबल तूट चुका है और अब वो अपने परिवार के साथ अपना घर बेच कर जा रहे हैं दीपक शर्मा ने अपने पढ़ोसियों के दुरवयवहार के चलते घर पर बोट भी लगा दिया है कि ये मकान विकाऊ है जब इस मामले पर दीपक के घर पहुच कर उनसे बात की तो उनका कहना था कि वो कोरोना वारस से सिर्फ अपने मनोबल के कारण स्वस्थ हुए हैं और उनका मनोबल जिला प्रसाशन चिकित्सक नर्स मीटिया द्वारा फोन पर उनसे लगातार बातशीत कर बढ़ाते रहें लेकिन जब से वो स्वस्थ होकर शिव कॉलोनी इस्तित अपने घर आए हैं तब से उनके पड़ोसी और नजदी के उनके साथ दिर्वेवार बुरा बरताव कर रहे हैं करने की अति कर दी जेवी यहां पर बनी से तूुसर पड़ाती इस वाई उनको दू कल लेना उनका ममी जहां से चलती हैं जहसे पादा स्बाइस परले वनके कादम झाप dropped कि में जलना सब्सक्राइब करना हम भी जानते हैं कि किस चीज से बचना है किस चीज से हाँ है उसके बाद मैं मैं होस्पेटल में था सब जी बगर लिया अब आदमी जीएगा कैसे कुछ खाईगा पीएगा तो उस ताइम पे भी कालोनी वालों ने कालोनी में यसा नहीं कि हरवंदा खरा किसी ने बोला कि यह ना यह लगा रहे जाएगा एसा हो जाएगा तो इस तो आदमी का मनुबल डॉण होता है और कुछ नहीं होता है मनुबल डॉन होगा तो फिर प्रॉलम होगी तो यही कारण है कि आपने में मकान बेचने का फैसला लिए क्योंकि जब देखिए मैं तो जानता हूं इस दुनिया में चाहे दोस्तों चाहे कोई भी हो समाजों कुटों मोर इस्थिदारों सबसे पहले परोसा आता है सबसे पहले परोसा के ख़ड़ा होगा तेकर परोसी ऐसा अपने निगेटिव टैप की वर्ट स्वीच करेगा तो आदमी कैसे रहेगा जो सब्सक्राइब कर रहे हैं तो कारण क्या है इसका कारण लोगों इसको मेरे बच्चों को वह गया था वायरस वारे तो लेकिन अब तो लेकिन अब तो दीपक भाई निगेटिव निगेटिव आया न आप तो सही हो गया न आप तो आप ता सही है ना